अगर आपको भी कुछ इस प्रकार का प्रोफेशनल रिज्यूमे बनानी है सो इसके लिए सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर में प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है एंड उसके बाद यहाँ पे आपको सिंपल सर्च करना है रिज्यूमे मेकर। इस एप्लीकेशन को जैसे सर्च करोगे यहाँ पे सबसे ऊपर रिज्यूमे बिल्डर ऐप या फिर सीवी मेकर, इस एप्लीकेशन को, यह एप्लीकेशन आपको देखने को मिलेगा। इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना है। इसका एक करोड़ प्लस डाउनलोड है, तो इसी एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है। वैसे मैंने इस ऐप का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया, तो इसको डाउनलोड करना है। उसके बाद यहाँ पे ओपन के ऑप्शन पर क्लिक करके इस एप्लीकेशन को हम यहाँ पे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको इस एप्लीकेशन का देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे रिज्यूमे बनाने के लिए क्रिएट ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करना है। सो यहाँ पे हमको एड्स शो कर रहा है। सो it's ads से आपको छुटकारा पाना है, तो यहाँ पे सबसे पहले स्क्रॉल डाउन करो और अपना इंटरनेट कनेक्शन को ऑफ कर दो एंड उसके बाद यहाँ से बैक जाओ। सो यहाँ पे आपको क्रिएट न्यू प्रोफाइल का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे क्लिक करो एंड जैसे ही क्लिक करोगे तो इतने सारे आपको सेक्शन देखने को मिलेगा। ये सभी सेक्शंस को यूज़ करके आप एक प्रोफेशनल घर बैठे ऑनलाइन मोबाइल फ़ोन से सीवी बना पाओगे। सो यहाँ पर सबसे पहले सेक्शन में हमको पर्सनल डिटेल फिल करना है। सो यहाँ पे हम पर्सनल डिटेल पे क्लिक करेंगे एंड उसके बाद यहाँ पे अपना नाम यहाँ पे सबसे पहले एंटर करेंगे। जो भी आपका नाम है, आप सीवी पे जो भी नाम देना चाहते हो उसका फुल नेम यहाँ पे आपको एंटर करनी है। नाम एंटर करने के बाद नीचे आपको एड्रेस फिल करना है, जहाँ पे भी आप प्रेजेंट में रह रहे हो। एड्रेस फिल करने के बाद यहाँ पे नीचे आपको ईमेल आईडी डाल देना है एंड उसके बाद यहाँ पे आपको अपना फ़ोन नंबर एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको चेंज के आइकन पे क्लिक करना है। क्लिक करके यहाँ से आप एक फ़ोटो सिलेक्ट कर लोगे अपने गैलरी से, जो भी आप फ़ोटो देना चाहते हो। फ़ोटो जैसे सिलेक्ट करोगे यहाँ पे क्रॉप सेक्शन ओपन हो जाएगा, तो यहाँ से आप अपने फ़ोटो को एडजस्ट कर लोगे एंड उसके बाद यहाँ पे इसको सिलेक्ट कर लोगे एंड यहाँ पे ये फ़ोटो अपलोड करने के बाद यहाँ पे सेव के आइकन पर क्लिक करना है एंड ये सेव हो जाएगा। उसके बाद नीचे एडुकेशनल मिलेगा, यहाँ पे एडुकेशन सेक्शन में क्लिक करना है, यहाँ पे ऐड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे एंड उसके बाद में जो भी आपका फर्स्ट एडुकेशन है वो यहाँ पर डालोगे। सो मैं यहाँ पे सेकेंडरी एडुकेशन मतलब टेंथ का जो भी डिग्री है वो मैं यहाँ पे एंटर करूँगा एंड उसके बाद नीचे यहाँ पे यूनिवर्सिटी में यहाँ पे हम जिस भी बोर्ड से किए उस बोर्ड का नाम डालेंगे। मेरा बिहार बोर्ड है, सो मैं यहाँ पे बिहार बोर्ड एंटर करूँगा एंड उसके बाद कितना परसेंट आया है यहाँ पे ग्रेड एंड स्कोर में आपको फिल करना है एंड उसके बाद यहाँ पे कौन से ईयर में आपने पास किया है वो ईयर आपको यहाँ पर डालनी है एंड इसके बाद फिर से आपको ऐड के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे अपना दूसरा एडुकेशन डालनी है, जिसमें वही सबसे पहले कोर्स या डिग्री डालना है। तो यहाँ पे हम हायर सेकेंडरी एंटर करेंगे एंड स्कूल एंड यूनिवर्सिटी में वही बिहार बोर्ड फिर से हमारा होगा, यानी हायर सेकेंडरी ट्वेल्थ का बिहार बोर्ड से ही किया है।
यहाँ पे एंटर करेंगे। स्कोर की बात करें तो यहाँ पे जो भी परसेंट आया वो अपना फिल करोगे एंड पासिंग ईयर यहाँ पे आप डालोगे, जो भी आपका पासिंग ईयर है। उसके बाद यहाँ पे ऐड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे तीसरा एडुकेशन डालेंगे। सो यहाँ पे कोर्स की बात करें तो बीसीए है एंड उसके बाद नीचे स्कूल यूनिवर्सिटी में जामिया हमदर्द डालेंगे, जो भी आपका यूनिवर्सिटी वो डालोगे। उसके बाद परसेंटेज यहाँ पर एंटर करेंगे, जो भी परसेंटेज आया है आप यहाँ पे, यहाँ पे एंटर करोगे। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको पासिंग ईयर डालनी है, कौन से ईयर में आपने इस कोर्स को कंप्लीट किया है। एंड ये मैंने तीन एडुकेशन डाल दिया। अगर आपका और भी एडुकेशन क्वालिफिकेशन है तो यहाँ पे आप ऐड के सेक्शन पर क्लिक करके अपना और भी एडुकेशन क्वालिफिकेशन फिल कर सकते हो, लेकिन मैं तीन ही फिल करूँगा। उसके बाद सेव के आइकन पर क्लिक करके बैक आऊँगा। अब यहाँ पे हम एक्सपीरियंस सेक्शन में जाएंगे एंड यहाँ पे ऐड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगे कि कौन से हमने कंपनी से किया है, क्या हमारा जॉब टाइटल था, कब स्टार्ट किया, कब एंड किया, ये सभी डिटेल फिल करके हम अपना एक्सपीरियंस डाल सकते हैं। लेकिन अगर आप फ्रेशर हो तो इसको आप इग्नोर करोगे और आप बैक जाओगे, एक्सपीरियंस को आपको छोड़ देना, इसको फिल नहीं करना। लेकिन मेरे पास छः महीने का एक्सपीरियंस है, सो मैं यहाँ पे एक्सपीरियंस को फिल करूँगा। एक्सपीरियंस के ऑप्शन पर क्लिक करूँगा, ऐड क्लिक करूँगा। कंपनी नेम की बात करें तो एक्सेंचर है। उसके बाद यहाँ पे जॉब टाइटल डालेंगे, वेब डिज़ाइनिंग। उसके बाद में स्टार्ट डेट, कब आपने स्टार्ट किया तो 2024 में स्टार्ट है एंड 2024 में ही एंड है। छः मंथ का एक्सपीरियंस था। उसके बाद में यहाँ पे डिटेल आप देना चाहो दे सकते हो, जो भी आपका प्रोफाइल था वो उसके हिसाब से देना होगा। सो मैं as a web developer, web designing and उसके बाद यहाँ पे सेव के आइकन पर क्लिक करेंगे और भी अपना एक्सपीरियंस अगर है आपके पास तो यहाँ पे ऐड के ऑप्शन पर क्लिक करके डाल सकते हो, लेकिन मेरे पास एक ही एक्सपीरियंस है सो मैं डाल दिया। उसके बाद सेव के आइकन पर क्लिक करेंगे एंड उसके बाद यहाँ पे आपको तीन फिल करने के बाद नीचे स्किल का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है एंड आपके पास जो भी स्किल है वो यहाँ पे एंटर करोगे। ऐड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे फर्स्ट अपना स्किल एंटर करेंगे जो कि है वेब डिज़ाइनिंग। उसके बाद फिर आपको ऐड के ऑप्शन पर क्लिक करना है एंड उसके बाद दूसरा आपको अपना स्किल यहाँ पे डालनी है, वेब डेवलपमेंट यहाँ पे डालता हूँ। एंड उसके बाद ऐड के ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पे अपना तीसरा स्किल डालेंगे एंड उसके बाद फिर ऐड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे चौथा स्किल यहाँ पे एंटर करेंगे। अगर आपके पास चौथा स्किल है तो यहाँ पे एंटर करोगे, नहीं तो जितना स्किल है आप वही डालोगे। मैंने चौथा कम्युनिकेशन डाल दिया। सो मैं यहाँ पे पाँच चार स्किल यहाँ पे शेयर किया हूँ। सो ये चारों स्किल हमने यहाँ पे एंटर कर दिया। अब यहाँ पे हम सिंपल सेव के आइकन पर क्लिक करके बैक जाएंगे। अब उसके बाद यहाँ पे ऑब्जेक्टिव का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे क्लिक करोगे तो आप खुद से भी अपना यहाँ पे ऑब्जेक्टिव डाल सकते हो, नहीं तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट ऑब्जेक्टिव का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे क्लिक करोगे और उसके बाद में इतने सारे ऑब्जेक्टिव ऑप्शन मिलता है, जो भी आपके जॉब के अकॉर्डिंग फिट बैठता है उस ऑब्जेक्टिव को आप यहाँ से चूज़ कर सकते हो। सो मैं यहाँ से एक ऑब्जेक्टिव चूज़ कर लेता हूँ जो मेरे प्रोफाइल से मैच करता है। उसके बाद यहाँ पे आपको सेव के आइकन पर क्लिक करना है।
एंड बैक आ जाओगे। अब यहाँ पे आपको रेफरेंस अगर देना है तो दे सकते हो, नहीं तो यहाँ पे आप इसको इग्नोर इग्नोर कर सकते हो। सो मैं यहाँ पे रेफरेंस किसी का नहीं देने वाला हूँ। सो मैं यहाँ पे बैक जाऊँगा। एंड अब यहाँ पे आपको नीचे ऐड मोर सेक्शन का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे क्लिक करना है। एंड उसके बाद यहाँ पे हम सबसे पहले तो लैंग्वेज ऐड करेंगे, लैंग्वेज चूज़ करेंगे। जो जो लैंग्वेज मुझे आता है वो यहाँ पर डालेंगे। सबसे पहले हम लैंग्वेज में हिंदी डालेंगे, उसके बाद ऐड सेक्शन करेंगे। उसके बाद दूसरा लैंग्वेज जो मुझे आता है इंग्लिश, वो मैं यहाँ पर डाल दिया। आपके अगर आपको और लैंग्वेज आता है तो यहाँ पर डाल सकते हो। तीसरा लैंग्वेज अपना, नहीं तो आप इसको इग्नोर कर सकते हो। मैं दो ही लैंग्वेज डाला। उसके बाद फिर से ऐड मोड सेक्शन पर क्लिक करेंगे एंड इस बार हमको एडिशनल इंफॉर्मेशन फिल करना है। सो यहाँ पे एडिशनल को चेक करेंगे एंड उसके बाद में जो भी एडिशनल इंफॉर्मेशन आपको डालनी है वो यहाँ पे आपको एंटर कर देना है। सो मैं यहाँ पे सबसे पहले फादर नेम एंटर करूँगा। तो कुछ इस तरह से आप अपना एडिशनल इन्फॉर्मेशन फिल कर लोगे। मैं, मुझे जितना इन्फॉर्मेशन डालना था एडिशनल में वो मैंने डाल दिया। अब यहाँ पे सेव के आइकन पर क्लिक करेंगे एंड उसके बाद फिर से यहाँ पे ऐड मोर सेक्शन पे क्लिक करेंगे एंड अब यहाँ पे सिग्नेचर वाले जो ऑप्शन है उसको हम ऑन करेंगे एंड उसके बाद यहाँ पे सिग्नेचर अपलोड करेंगे। सिग्नेचर दो तरह से आप कर सकते हो, पहला तो डिजिटली साइन कर सकते हो, दूसरा यहाँ पे आप बैक जाओगे, एक मिनट इसको बैक कर ले। एंड दूसरा ऑप्शन यहाँ पे आपको अपलोड का ऑप्शन मिलता है। क्लिक करके जो भी आपने साइन अपने फाइल में रखा है करके उस फाइल को सिलेक्ट करके आप सिग्नेचर अपलोड कर सकते हो। लेकिन मैं यहाँ पे डिजिटली सिग्नेचर करने वाला हूँ, सो मैं यहाँ पे साइन कर देता हूँ। एंड उसके बाद मैं यहाँ पे सेव करके यहाँ पे आपको बैक जानी है। एंड ये हमारा इतना इन्फॉर्मेशन डालना था एक रिज्यूमे के अंदर में, सो मैंने यहाँ पर डाल दिया। आप देख लेना जो भी और कुछ ऐड करना हो आप अपने हिसाब से ऐड कर लोगे, लेकिन एक रिज्यूमे में जितना चीज़ चाहिए था एक प्रोफेशनल रिज्यूमे के लिए वो सभी हमने डिटेल फिल कर दिया। अब यहाँ से हम सिंपल बैक जाएंगे। अब यहाँ पे व्यू रिज्यूमे का, व्यू सीवी का ऑप्शन जो मिलता है इस पर क्लिक करेंगे तो इतने सारे हमको ऑप्शन देखने को मिलते हैं। रिज्यूमे का फॉर्मेट मिलता है। टोटल बात करें तो यहाँ पे पचपन फॉर्मेट से जो फॉर्मेट आपको पसंद है उस फॉर्मेट को आप सिलेक्ट कर सकते हो। सो यहाँ से आप अपना फॉर्मेट चेक कर लोगे कौन सा फॉर्मेट आपको पसंद आ रहा है। यहाँ पर क्लिक कर करके आप हर एक फॉर्मेट को देख लोगे कि कौन से फॉर्मेट में आपका रिज्यूमे अच्छा लग रहा है। जो फॉर्मेट का रिज्यूमे आपको अच्छा लगे उसको यहाँ से आप प्रीव्यू कर लोगे एंड नीचे डाउनलोड का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर क्लिक करके डाउनलोड भी कर सकते हो। सो मुझे जो डाउनलोड करना है वो मैं अपना चूज़ कर लेता हूँ। सो मैंने यहाँ पे अपना रिज्यूमे सेलेक्ट कर लिया जो मुझे चाहिए था। यही रिज्यूमे मुझे डाउनलोड करना है। इसको मैं एक बार आपको दिखा दूँ तो कुछ इस तरह से दिख रहा है, काफ़ी प्रोफेशनल लुक है। तो आप अपने हिसाब से देख लेना जो रिज्यूमे आपको पसंद है उस रिज्यूमे को आपको सिलेक्ट कर लेना है। एंड उसके बाद यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन मिलता है, सिंपल यहाँ पे आपको क्लिक करके इसको आपको अपने फाइल में पीडीएफ के फॉर्मेट में डाउनलोड कर लेना है। सो यहाँ पर डाउनलोड सक्सेसफुल, डाउनलोड कंप्लीटेड हो गया। सो देख लेते हैं कौन सा रिज्यूमे है जो मेरा डाउनलोड हुआ है। एक मिनट बैक जाते हैं।
उसके बाद डॉक्यूमेंट में जाएंगे, ये रहा जो हमने डाउनलोड अभी किया अपना रिज्यूमे। सो कुछ इस तरह से हमारा रिज्यूमे पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड हुआ है। तो इस तरह से आप घर बैठे ऑनलाइन मोबाइल फ़ोन से काफ़ी एक प्रोफेशनल रिज्यूमे बना सकते हो। इसमें थोड़ा आप टाइम दोगे तो काफ़ी और डिटेल फिल करके आप एक प्रोफेशनल और भी अपने हिसाब से बना सकते हो। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।